Hello Friends, मैं हूं वंदना और आइए आज बनाते हैं Cucumber Boat Salad. देखने में बहुत Tasty है और बनाने में बहुत इजी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Healthy Recipe. इसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिया हंग कर्ड। मैंने दही को रात भर के लिए एक कपड़े में बांध कर टांग के रख दिया था और उसको फ्रिज में रखा था मैं। अब हमने ले लिया है ये खीरा। आप कैसा भी खीरा ले सकते हैं, इंग्लिश खीरा भी ले सकते हैं और जो नॉर्मल खीरा होता है वो भी ले सकते हैं। और इसको मैंने छील लिया। अब देखिए इसके दोनों तरफ इस तरह से हम कट लगाएंगे और ऊपर वाली साइड पे भी और नीचे वाली साइड पे भी कट लगा के इसके बीच का पोर्शन जो है ये, ये हम निकाल देंगे और ये हम फेंकेंगे नहीं, हम इसको यूज़ करेंगे। आप चाहें तो इसको <laughs> ऐसे ही खा लें, लेकिन हम जो सैलड बना रहे हैं उसमें हम इसका यूज़ करेंगे। अब देखिए ये जो अंदर की इसकी जो बीज वगैरह हैं उसको भी हम निकाल देते हैं। जो इसका अंदर का पार्ट है उसको भी मैंने कट कर दिया है और इसको, अ, स्पून की हेल्प से बहुत ईज़िली ये निकल आएगा, तो इसको भी रिमूव कर देंगे। और ये जो हमारे पास बच गया है इसके अंदर का, उसको हम कट करके इसी के अंदर फिल करने के लिए यूज़ करेंगे। इसी तरह से मैंने एक और खीरा ले लिया है, आप जितने चाहें उतने बनाएं। और जब गेस्ट आते हैं तो सोचना पड़ता है ना कि कैसा सैलड बनाया जाए। सैलड तो नॉर्मल हम कट करके रख देते हैं, कुछ अलग करने की सोचते भी हैं तो समझ में नहीं आता। तो ये बहुत ईजी आइडिया है, बहुत ईजी है इसको बनाना और आप पहले से पूरी तैयारी करके रख लीजिए और जैसे ही आपके गेस्ट आएँ इसको फिल करके उनके सामने आप पेश कीजिए तो आप बहुत सारी वाहवाही मिलेगी आपको, आपको बहुत अप्रिसिएशन मिलेगा। तो देखिए ये जो खीरा है इसको भी मैंने काट लिया है। इसमें मैंने टमाटर यूज़ किए हैं, स्प्राउट्स यूज़ किए हैं मूंग के, और हंग कर्ड तो है ही हमारे पास। तो हंग कर्ड जो है वो, अ, बहुत हल्का होता है, कर्ड वैसे भी हल्का होता है, तो फ़ैट वाली कोई भी चीज़ इसमें यूज़ नहीं की है। आप चाहें तो इस सैलड को ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं, डाइटिंग करें तो भी इसका मज़ा ले सकते हैं। तो देखिए मैंने सबसे पहले खीरा और टमाटर ले लिए हैं और साथ में ही मूंग के थोड़े से स्प्राउट्स लिए हैं, थोड़ी सी शिमला मिर्च इसमें यूज़ की है। आप चाहें तो कैरेट भी यूज़ कर सकते हैं, वेजीज़ अपने अकॉर्डिंग कोई भी ले सकते हैं जो आपको अच्छी लगती हैं। और ये साथ में मैंने इसको हंग कर्ड को मिक्स कर लिया है इसमें, तो ये बहुत ही अच्छा एक टेक्सचर आएगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा। साथ में मैंने डाल दिए हरी मिर्च और चिली फ्लेक्स और साथ में चाट मसाला लिया है मैंने थोड़ा सा इसका फ्लेवर एनहेंस करने के लिए, थोड़ा सा जीरा पाउडर है ये, और नमक तो हम लेंगे ही, साथ में मैंने काली मिर्च भी डाली है। इसमें आप मिर्च अपने अकॉर्डिंग ज़्यादा कम कर सकते हैं। वैसे तो हम नॉर्मली भी स्प्राउट्स में खीरा और टमाटर डाल के खाते हैं या कुछ और चीज़ें डालते हैं, लेकिन इस तरह से आप बनाएंगे तो एक नया टेस्ट आएगा आपको, एक नया फ्लेवर और एक नई तरह की एक Recipe मिलेगी आपको। तो अब मैंने नमक भी ऐड कर दिया और इनको बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया। अब आप देख सकते हैं इसका कितना क्रीमी टेक्सचर आ गया है और कितना अच्छा लग रहा है। बस अब क्या करना है, इसको हमें जो हमने खीरे की बोट बनाई है ना उसके अंदर फिल कर देना है। तो ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये, और बहुत ही Tasty बनने वाला है ये। और देखिए इस तरह से इसको हम फिल कर देंगे पूरा अच्छी तरह से और अच्छे से इसको प्रेजेंट कीजिए। देखने में भी बहुत सुंदर लगता है और खाने में भी लाजवाब है ये। तो इस डिश को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मैंने इसको ऊपर से थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए थोड़ी सी सेव भी डाली है। आप चाहे तो उसको अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि फ्राइड होती है, तो आप चाहें तो डालें, चाहे तो अवॉइड करें। और कैसी लगी आज की ये Recipe मुझे comment करके ज़रूर ज़रूर बताइएगा और मेरे channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.